संदीप ने अपनी मा के कहने पर गाउं में शादी कर ली थी लड़की का नाम था सुनीता मा का कहना था एकदम मौडन बहु नहीं होनी चाहिए लेकिन उन्हें नहीं पता था कि गाउं से आने वाली बहु सुन्दर शुशिल तो होगी और उसको गाउं से बाहर भी निकाल लाएंगे लेकिन उसके अंदर का गाउं कैसे बाहर निकलेगा शादी के कुछ दिन बाद मा, टिफिन तो दिना ज़रा बेटा, अब तो स्कूल नहीं आफिस जाता है मा से नहीं अपनी बीवी से टिफिन मांगा कर ओकी मा, सुनिता टिफिन ले आओ एगी लो टिफिन, इसके अंदर पिष्टा डाल दिया है पिष्टा, पिष्टा क्यों? साथी ने बोला था ना कि आपको पिष्टा बहुत पसंद है ओहो, मैंने पिष्टा नहीं पास्टा बोला था पास्टा पास्ता काई होता है पास्ता अरे बेची तू रहने दे मैं बना दूंगी अच्छा किया कि पाउ भाजी बनाने का नहीं बोला वन्ना किसी के पाउ बना देती है सुनिता को बुरा लगता है लेकिन उसकी नादान हरकत एक कम नहीं होती ऐसी ही एक दिन अरे तुमने ये क्या लगा रहा है अरे आपको फुस फुस करकी लगाते हैं ना वही दियो का दियो किसको दियो अरे वही ना जिससे खुश्बू आती है हाँ हाँ सही पकड़े है अच्छा लेकर तो आना कौन सा डियो लगा रहा तुमने अभी लेकर आते हैं जी संदीप की बात मान कर सुनीता अंदर से खुश्बू वाला फुस फुस लेकर आती है O.M. जी O.M. जी मतलब O.M. गानेश न अरे O.M. जी छोड़ो ये खुश्बू वाला फुस फुस के बात कर रही थी तुम अरे देवी लेकिन आप सही नहीं पकड़े हैं ये डियो नहीं है डियो नहीं है तो क्या लियो है अरे ये रूम प्रेश्टर है जिसको कमरे में छिड़कते हैं खुद पर नहीं कोई बात नहीं मा कहती थी आत्मा किराएदार है शरीर एक किराएगा कर्ब हम शरीर पे ये डाल लिये तो क्या फल पढ़ जाएगा अरे बहु ओ बहु मेरे लिए फल तो लिया फिर मैं बाजार जाओंगी सुनीता अपनी साज के लिए फल लेकर आती है अरे बेटा पपीता तर्बूज और सेब फल ऐसे कैसे खा लू काट कर तो लिया मा जी मेरे गाओं में तो खेट से उठा के सीधा खा लेते हैं अरे ये तेरा गाओं नहीं है ना अरे संधी तु ही कुछ समझा दे ना इसको बेटा मैं कैसे समझाऊ मा ये तो माइक्रोवेव को भी भट्टी बोलती है कल मैने बोला हाई कैसे हो तु बोलती है किसी को हाई नहीं लगानी चाहिए अरो सुनीता तेरा क्या होगा अभी तो कैसे बताओं मा जी अभी हम कुछ करेंगे फिर पता चलेगा क्या होगा लड़का या लड़की ये बबान कहां से आ गई है रामपूर से जी आपी तो लेकर आए थे मुझे पारा मुझे माफ कर दो पहले कोई गल्टी तो करेंगे आपकी तो शारी गल्टी माफ करतेंगे हम हाँ अरे बहू मेरे बात सुन फल यानि की फ्रूट जब भी लाए ना तो काट कर लाना ठीक है जी ठीक है मा जी फल यानि फ्रूट यानि काट की लाँगी सुनीता, रोज ही कोई ऐसी हरकत कर देती जिसकी वज़ा से उसे घर में दो बाते सुनने पड़ती एक दिन मा, मेरे बॉस घर पर आने वाले है शाम को उनका बज्जे है, फैमिली साथ नहीं रहती उनके तो यहीं पाटी कर लेंगे, उनको अच्छा लगा तो शायद मेरा प्रमोशन भी हो जाएगा मैं न, फ्रूट केक लाकर फ्रिज में रख दूँगी और तेरे साथ आज खाना मैं बनाऊंगी, ताकि जब सहाब आए तो खाने में कोई गड़ बनना हो शाम को जब सारी तयारिया हो जाती है, संदीप के साथ बड़े सहब भी घर आते हैं आप फ्रूट केक तो ले आना भहू, फिर खाना खाएंगे औरे औरे इस सब की क्या जरूरत थी, आपने बुलाया वही काफी है सर, आपका परिवार शहर में नहीं है, तो हम ही आपके परिवार जैसे हैं सर इतने मही सुनीता फ्रूट केक ले कर आती है और बड़े सहाब की टेबल पर रंतेती है और जैसे ही केक के उपर का बॉक्स हटाती है ओ, यह क्या है, केक तो कटा हुआ है मैं तो ऐसा नहीं लाई थी आप मुझे साबाशी दे सकती है माजी मैंने ही केक काट दिया आपने कहा था ना, फल यानि फ्रूट यानि हमेशा काट की लाना तो फ्रूट केक भी तो फ्रूट ही है ना तो मैंने पहली ही काट लिया होना में समझदार अरे बहू ये क्या किया केक हमेशा वही काटता है जिसका जिनम दिन होता है तुझे एक बाद भी समझ नहीं आती एक नमबर की बेवकूफ है पूरा माहूल बिगड चुका था संदीप को लगने लगा था कि साहब उसे प्रमोशन तो दूर की बात है कहीं डिमोशन ना दे दे लेकिन साहब बीच में ही बोल पड़ते है अरे अरे को और बात नहीं ये इनकी बेवकूफी नहीं है इनका भूलापन है बेटा आप कहां से हो रामपूर गाउं से अरे वाह गाउं से फिर तो आपके गाउं में ताजे फल और सबजिया मिलते होंगे हाँ सही पगड़े है हम तो कार्टी भी नहीं सीधा खा लेते है हाँ मैं ना एक बार तुम्हारे गाउं घुमने जरूर चलूँगा क्यों संदीप ले चलोगे ना मुझे गाउं घुमना बहुत पसंद है बस फिर क्या था संदीप और साज दोनों खुश हो गए क्योंकि सहाब को सुनिता ने गाउं की बात करके खुश कर दिया था अब संदीप का प्रमुशर पत्का था शिक्षा कभी भी किसी भी गल्ती पर घबराना नहीं चाहिए हूँ सकता है कि उस गल्ती की वज़र से आगे बड़ा फाइदा हो जाए वीडियो को यहां तक देखने के लिए बहुत बहुत धनियवाद आदा इसी तरह कि वीडियो देखने के लिए अगर फेस्बूप में देख रहे हैं तो बोलो करिए और अगर यूटूब में देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए लाइक करना न भूलिए और वीडियो कैसी लगी कॉमेंट में जरूर लिखिए धनियवाद राज़ाद